हेलो एवरीवन, आपका ANJISHA STUDIES में स्वागत है। गाइस देखिए, टीजीटी के आठ सौ बासठ पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू, 25 सितंबर से होगी काउंसलिंग, ये होंगे पात्र। सरकार ने अनुबंधन आधार पर टीजीटी के कुल सत्रह सौ चौबीस पद भरने का फैसला किया है। ओके, तो देख सकते हैं गाइस आप, शिमला हाईकोर्ट से रोक हटाते ही प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने हिमाचल प्रदेश में टीजीटी की बैचवाइज भर्ती की प्रक्रिया शुरू कर दी है। प्रदेश में टीजीटी के आठ सौ बासठ पद बैचवाइज भरे जाएंगे। इनके लिए काउंसलिंग 25 सितंबर से 5 अक्टूबर के बीच में होगी। हालांकि सरकार ने अनुबंधन आधार पर टीजीटी के कुल सत्रह सौ चौबीस पद भरने का फैसला किया है। देखिए, इनमें 481 पद आर्ट्स के और 212 पद नॉन मेडिकल के और 169 पद मेडिकल संकाय में बैचवाइज भरे जाने हैं। शेष पद कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से भरे जाएंगे। गैर हिमाचलियों को रोकने के लिए मंत्रिमंडल का फैसला शिक्षा विभाग में इस भर्ती के साथ पहली बार लागू होगा। ओके, देखिए, फैसले के तहत हिमाचल से दसवीं या जमा दो कक्षा पास करने वाले और हिमाचली बोनाफाइड ही भर्ती के लिए पात्र होंगे। बता दें कि जून में कोरोना के संकट चलते प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने काउंसलिंग स्थगित कर दी थी। फिर हाईकोर्ट से रोक लगाने के चलते भर्ती प्रक्रिया फंस गई थी। अब रोक हटते ही बैचवाइज भर्ती की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इस बैचवाइज भर्ती में टेट पास उम्मीदवार शामिल होंगे। अभ्यर्थी की आयु 18 से 45 साल की गई है। इन्हें तेरह सौ सॉरी तेरह हज़ार नौ सौ रुपये मासिक वेतन मिलेगा। सामान्य वर्ग में 20 साल पहले बीएड करने वाले का टीजीटी आर्ट्स की भर्ती में नंबर आएगा। ओके, साल 2000 तक बीएड करने वालों की सरकारी नौकरी मिलने की उम्मीद है। सामान्य वर्ग के लिए आर्ट्स में 2000 और नॉन मेडिकल में 1999 का बैच चल रहा है। मेडिकल में 2001 का बैच वालों को नौकरी मिलने के आसार हैं। सामान्य वर्ग में आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग का आर्ट्स और नॉन मेडिकल 2003 और मेडिकल 2006, एससी में आर्ट्स 2000 का तीन, नॉन मेडिकल और मेडिकल में 2006, एसटी में आर्ट्स का 2004, नॉन मेडिकल में 2007 और मेडिकल में 2005 का बैच चल रहा है। स्वतंत्रता सेनानियों के बच्चों के लिए आरक्षित सीटों में आर्ट्स और नॉन मेडिकल का 2003 का बैच चल रहा है।
तो देखिए गाइस, आठ सौ बासठ पदों के लिए आयोग के माध्यम से होगी सीधी भर्ती। टीजीटी के आठ सौ बासठ पदों के लिए कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के माध्यम से सीधी भर्ती की जाएगी। इसको लेकर जल्द प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय की ओर से आयोग को पत्र जारी किया जाएगा। शिक्षकों की अन्य श्रेणियों की भर्ती प्रक्रिया में भी आने वाले दिनों में तेजी आएगी। जेबीटी शास्त्री और भाषा शिक्षक के कई पद भरे जाने हैं। बीते साल सरकार ने शिक्षा विभाग में तीन हज़ार छः सौ छत्तीस नए पद भरने का फैसला लिया था। इसी कड़ी में टीजीटी के सत्रह सौ चौबीस पद भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। अन्य पदों को लेकर भी आने वाले दिनों में निर्देश जारी होंगे। ये देख सकते हैं गाइस, शिमला में भरे जाएंगे 89 पद, भूतपूर्व सैनिकों के आश्रितों को मिलेगा मौका। ये आप मेरी प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं गाइस। ओके, तो ये है आज की इन्फॉर्मेशन गाइस। अगर आपको पसंद आई तो please share, subscribe and like कीजिएगा। Thank you so much guys.